नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। सूत जी कहते हैं, ये भक्ति के वचन सुनकर नारद जी को बड़ी करुणा आई। ये जो भक्ति ने बताया कि नारद जी आप धन्य हैं और आपने मुझे तो ऐसे शांति दे दी, मगर मेरे जो पुत्र में चेतना नहीं आई है उसे आप शीघ्र ही चेतन कर दीजिए। तो नारद मुनि सूत जी बताते हैं, तस्य वचः, ये जो तस्या वचः, ऐसे जो भगवान बताते हैं कि सूत जी कहते हैं कि भक्ति के वचन सुनकर नारद जी को बड़ी करुणा आई। उन्होंने अपने हाथों से हिला डुला कर जगाने लगे। फिर उनके कान से पास मुंह लगाकर जोर से गए, ओ ज्ञान, जल्दी जाग पड़ो। ये रूपक है, ऐसे मत समझा कि ऐसा कोई व्यक्ति है जैसे आप जैसा। और उन्होंने बोला, ओ वैराग्य, जल्दी झाग पड़ो। फिर उन्होंने वेद ध्वनि, वेदांत घोष बार बार गीता पाठ करके उन्हें जगाया। इससे तो जैसे वे तैसे बहुत जोर लगाकर उठे, किंतु आलस्य के कारण वे दोनों जम्भाई लेते रहे, नेत्र उगाड़ कर देखे भी नहीं सके और देख भी नहीं सके। उनके बाल बगलों की तरह सफेद हो गए थे, उनके अंग प्रातः सुख सूखे काष्ठ के साथ निस्तेज और कठोर हो चुके थे। ये रूपक है, ऐसे मत समझो कि वो ज्ञान और वैराग्य जैसे बूढ़े हो चुके हैं। ये जरा समझने जैसी बात है, वेदांत ये प्रभु की बात है ना, तो थोड़ा गुरु के पास जाके समझना है। इस प्रकार भूख प्यास से मारे अत्यंत दुर्बल होने के कारण उन्होंने फिर सोते देख नारद जी को बड़ी चिंता हुई और वे सोचने लगे, अब मुझे क्या करना चाहिए। देखो, जब आप सोचते हैं ना कि मैं तंदुरुस्त हूँ, मैं धनवान हूँ, मैं सुखी हूँ, I am powerful और स्ट्रांग, यदि नहीं होता है तो ये उसमें उपाय है। देखो, मैं आगे आगे पढ़ के आपको बताता हूँ। If you are not getting result, if you are not getting success, then there is one solution. तो देखते हैं, तो यह नींद और इससे भी बढ़कर उनकी वृद्धावस्था कैसे दूर हो। शौनक जी इस प्रकार चिंता करते करते वे भगवान का स्मरण करने लगे। उसी समय आकाशवाणी हुई। देखो, आकाशवाणी, मुने खेद मत करो, देखो तुम्हारा यह उद्यम उद्यम निस्संदेह सफल होगा। आप देखो, धैर्य धरो, रोज ध्यान करो, रोज भक्ति करो, ऐसा रोज सोचो कि मैं तंदुरुस्त हूँ, मैं धनवान हूँ, मैं सुखी हूँ। मैं रोज ऐसा वन आवर के लिए, एक घंटे के लिए ध्यान कर रहा हूँ, कर रही हूँ, मैं एक्सरसाइज करता हूँ, करती हूँ। ऐसे सोचिए, सोचिए, वो उद्यम व्यर्थ नहीं जाएगा। देवर्षि, इसके लिए तुम एक सत्कर्म करो, वह कर्म तुम्हें संत शिरोमणि महानुभव बताएंगे। उस सत्कर्म का अनुष्ठान करते ही क्षण भर में इनकी नींद और वृद्धावस्था चली जाएगी और सर्वत्र भक्ति का प्रचार होगा। यह आकाशवाणी वहां सभी को साफ सुनाई दी। इससे नारद जी को बड़ा विस्मय हुआ और वो कहने लगे, मुझे तो इसका कुछ आशय समझ में नहीं आया। नारद जी वो विस्मय हो गए। अभी आकाशवाणी देखो, अभी मेरी आप बात सुन रहे हो, आकाशवाणी है, मैं इधर से बोल रहा हूँ, आकाश में जा रहा है, आप तक आ रहा है, तो आकाशवाणी। नारद जी ने बोले, इस आकाशवाणी ने भी गुप्त रूप से ही बात कही है, यह नहीं बताया कि वह कौन सा साधन जा किया जाए जिससे इनका कार्य सिद्ध हो। वे संत न जाने कहाँ मिलेंगे और किस प्रकार उस साधन को बताएंगे। अब आकाशवाणी से जो कुछ कहा है उसके अनुसार मुझे क्या करना चाहिए। नारद जी भी आपके लिए बोल रहे हैं, नारद मुनि तो पूरे ज्ञानी थे ना, वो ब्रह्मा के पुत्र थे, वो जानते थे। मगर आपको बताते हैं कि if you are practising meditation daily, आप रोज ध्यान संध्या भक्ति कर रहे हैं और आपके जीवन में यदि परिवर्तन नहीं आ रहा है तो और कोई उपाय है। तो देखो, आप मेरी जो चैनल है ना वो देख रहे तो ये मेरी चैनल नहीं, आपकी चैनल है। देखो क्या है, मैं तो प्रभु के मुझे प्रेरणा करता है तभी मैं ये बताता बताता हूँ। और लोग मुझे बोलते हैं गुरुजी, कभी कभी क्या होता है कि प्रभु मुझे बोलते हैं रुको, तो मैं रुक जाता हूँ तीन चार महीने के लिए। फिर लोग ऐसे कमेंट करते हैं, प्रभु जी आप किधर चले गए, ऐसे एक बात। तो अभी मैं भी प्रभु की बात कर रहा हूँ, प्रभु की कृपा से ये बातें हो रही है ऐसा। तो आपका भाग्य है, देखो मेरे से आप भाग्यशाली है, ज़्यादा भाग्यशाली है कि मुझे प्रभु प्रेरणा देता है कि ये वीडियो बनाओ, नहीं तो देखो ये वीडियो बनाना, मेरा मन इतना शांत है, इतना प्रशांत है कि देखो कभी-कभी मैं ऐसे ध्यान में मग्न रहता हूँ। तो जब फ़ोन उठाने की बात आती है, लोग बोलते हैं गुरुजी आप फ़ोन नहीं उठाते। मैं बोलता है कि मैं, मैं मैसेज करता हूँ, मैं गहरे ध्यान और मौन में हूँ, इसलिए आप अपने हिसाब से ये वीडियो जब बताता है तभी मैं बोलता हूँ और ऐसे बात करता हूँ। तो सुत जी कहते हैं, सौनक जी तब ज्ञान वैराग्य दोनों को वहीं छोड़कर नारद मुनि वहाँ से चल पड़े और प्रत्येक तीर्थ में जा जाकर मार्ग में मिलने वाले मुनीश्वरों से साधन पूछने लगे। उनकी उन बातों सुनते तो सब थे, किंतु उनके विषय में कुछ भी निश्चय नहीं कर देते। कहीं उन्होंने असाध्य बताया। लोगों, कई लोग बोले, बहुत से लोग बोलने वाले हैं, इसका ठीक ठीक पता लगाना कठिन है। कोई सुनकर चुप रह गए, कोई तो अपनी अवज्ञा होने के भय से बात को टालकर खिसक गए।
त्रिलोकी में महान आश्चर्यजनक हाहाकार मच गया। लोग आपस में कानाफूसी करने लगे, भाई जब वेद ध्वनि सुनो, हरे ओम ओम आनो बदराः क्रतव जन्दो विधवतो दबदास अपरिदास उद्वेदः, ऐसे बहुत से लंबा श्लोक होते हैं, मगर वेद ध्वनि वेदांत घोष, अहम ब्रह्मास्मि अहम ब्रह्मास्मि, ऐसा वेदांत का घोष होने लगा। बार बार गीता पाठ सुनाई जा, गीता का पाठ है, ऐसे आपने तो सुना है गीता। धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सव मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वन्तु संजय, ऐसे बहुत से श्लोक है भगवत गीता के ऐसे। तो वो ज्ञान वैराग्य तीनों नहीं जगा पाए। देखो भक्ति तो अभी कोई उपाय नहीं है। स्वयं योगीराज नारद को भी जिसका ज्ञान नहीं है और उस दूसरे संसारी लोगों को कैसे बता सकते हैं। इस प्रकार जिन जिन ऋषियों वो उसके विषय में पूछा गया, वो निर्णय करके यही कहने लगा कि ये बात दुसाध्य। तब नारद जी बहुत चिंतातुर हुए और बद्रीवन में आए ज्ञान वैराग्य को जगाने के लिए। वहां से उन्होंने यह निश्चय किया कि मैं तप करूंगा। देखो उन्होंने इसी समय उन्होंने सामने करोड़ों सूर्य के समान तेजस्वी सनकादि मुनिवर दिखाई दिए। उन्होंने देखकर मुनिश्रेष्ठ कहने लगे, ये जो नारद मुनि को जो सनक आदि है वो मुनिवर दिखाई देने लगे। तो नारद जी ने कहा, महात्माओं, इस समय बड़े भाग्य से मेरे आप लोगों के साथ समागम हुआ है। आप मुझ पर कृपा करके शीघ्र ही वह साधन बताइए। आप सभी लोग बड़े योगी, बुद्धिमान और विद्वान हैं। आप देखने में पांच पांच वर्ष के बालक से जान पड़ते हैं, किंतु पूर्वजों के भी पूर्वज आप लोग सदा वैकुंठ धाम में निवास करते हैं। ये जो सनकादिक जो है वो वैकुंठ में रहते हैं और निरंतर हरि कीर्तन में तत्पर रहते हैं। भगवत लीलामृत का रसास्वाद कर सदा उसी में उन्मत्त रहते। एकमात्र भगवत कथा ही आपके जीवन का आधार थे। हरि शरणम हरि शरणम, भगवान ही मेरा रक्षक है। यह वाक्य मंत्र सदा आपके मुंह में रहता है। देखो आपको बड़ा मंत्र मिला, हरि शरणम हरि शरणम हरि शरणम हरि शरण, प्रभु के शरण में जाइए। यह वाक्य मंत्र सदा आपके मुख में रहता है। इसी से काल प्रेरित वृद्धावस्था भी आपको बाधा नहीं पहुंचाती है। पूर्व काल में आपके भ्रूभंग मात्र से भगवान विष्णु के द्वारपाल जय और विजय तुरंत पृथ्वी पर गिर गए थे। फिर आपकी ही कृपा से पुनः वे वैकुंठ लोक में पहुंच गए। धन्य है, उसी समय आपके दर्शन बड़े सौभाग्य से ही हुआ है। मैं बहुत दीन हूँ, आप लोग स्वभाव से ही दे, इसलिए मुझ पर आपके अवश्य कृपा करनी चाहिए। बताइए।
आकाशवाणी ने जिस विषय में कहा है वह कौन सा साधन है और मुझे इस प्रकार आपके अनुष्ठान करना चाहिए। आप इसे विस्तार से वर्णन कीजिए। भक्ति, ज्ञान और वैराग्य को इस प्रकार सुख मिल सकता है और इसी तरह आपके प्रेम पूर्वक सब वर्णों में प्रतिष्ठित किया जा सकता है। अभी देखो, आप सुन रहे हैं, ये सत्संग है, ये जानने, इसमें जानना कुछ नहीं, आपको सिर्फ सुनना है। देखो, ऐसा मत समझो कि आगे क्या होगा, अरे ये सुनो, बस सुनने से ही आपका जीवन में परिवर्तन आ जाएगा। ये जो है, जैसे बहुत साल का अंधेरा है और जैसे दिया प्रकट होता है तो क्या अंधेरा किधर चला जाता है। तो ऐसे मत समझो कोई नई नई बातें हैं, ये तो हरी कथा है, सिर्फ आपको सुनना है। सुनते ही आपके दुख दर्द चले जाएंगे। सनकादि ने कहा, देवर्षि आप चिंता न करो, मन में, मन में प्रसन्न हो। देखो, मन में तो मैं, ऐसे आप सोचिए, मैं प्रसन्न हूँ, मैं प्रसन्न हूँ, प्रसन्न हूँ। उनके उद्धार का एक सरल उपाय पहले से ही विद्यमान है। नारद जी, आप धन्य हैं। आप विरक्तों को, विरक्तों के शिरोमणि श्री कृष्णदास से शाश्वत पथ प्रदर्शक एवं भक्ति योग के भास्कर है, वो सूर्य भगवान है। ऐसे आप भक्ति के लिए जो उद्यम कर रहे हैं, ये आपके लिए कोई आश्चर्य की बात नहीं है, समझनी चाहिए। भगवान के भक्त के लिए जो भक्ति के सम्यक स्थापना करना सदा उचित है। ऋषियों ने संसार में अपने मार्ग प्रकट किए, किंतु ये सभी कष्ट साध्य है और परिणाम ने प्राय स्वर्ग की ही प्राप्ति करने वाले हैं। अभी तक भगवान, भगवान की प्राप्ति करने वाला मार्ग तो गुप्त ही रहा है। देखो, एक है भगवान मुक्ति पाना और ये भगवान को पाना है, तो ये गुप्त ही रहा है। और आप भाग्यशाली है, वो आपको ऐसे आगे आगे बताते जाएंगे। उसका उपदेश करने वाला पुरुष प्राय भाग्य से ही मिलता है। आपने आकाशवाणी से जिस सत्कर्म का संकेत किया है वो हम आपको बतलाते हैं। आप प्रसन्न होकर समाहित होकर सुनिए। नारद जी, द्रव्य यज्ञ, तपोयज्ञ, ज्ञान यज्ञ और स्वाध्याय रूप यज्ञ, ये सभी तो स्वर्गवादी की प्राप्ति कराने वाले, स्वर्ग आदि की प्राप्ति कराने वाले कर्मों के ही संकेत करते हैं। पंडितों ने ज्ञान यज्ञ को ही सत्कर्म, मुक्तिदायक कर्म का सूचक माना है। और ये shrimad Bhagwat का पारायण है जिसका गान शुकादि महानुभावों ने किया है। उनके शब्द सुनते ही मुक्ति ज्ञान, भक्ति ज्ञान और वैराग्य को बल मिलेगा और इस ज्ञान वैराग्य को कष्ट मिट जाएगा, भक्ति को आनंद मिलेगा। सिंह की गर्जना सुनकर जैसे भेड़िए भाग जाते हैं, इसी प्रकार shrimad Bhagwat की ध्वनि से कलयुग के सारे दोष नष्ट हो जाएंगे। देखो, ये उपाय आपको मिल गया। तब प्रेम रस प्रवाहित करने वाली भक्ति, ज्ञान और वैराग्य को साथ लेकर प्रत्येक घर और व्यक्ति के हृदय में क्रीड़ा करेंगी।
तो चलो आज इतना ही रखते हैं और फिर हम अभी आपको तो मालूम पड़ गए Shrimad Bhagwat, अभी आपको हमको आगे आगे उसका पारायण करना है, सुनना है, समझना है और प्रभु को पाना है। हरि ओम तत्सत, हरि ओम तत्सत, जपा कर जपा कर हरि ओम तत्सत, ओम नमः। मेरे साथ बोलिए, आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो, enjoy every moment of the life. देखो आशीर्वाद तो होता ही है, आपका शुभ हो, कल्याण हो, मंगल हो। ओम नमः, ओम नमः।